ग्यान से मनन करने के बारे में एक सुन्दर बात बता देंगे अगर हम लोग नीच चीज पर पंचकाम हो या नीच इच्चाओं पर आशा करने जाएगा तो हमारे पास प्रज्ञा रहता नहीं है उनके पास प्रज्ञा जैसा कुछ रह जाएगा उनके पास थोड़ा मनन भी है लेकिन वो योन सुमन सिकार नहीं है ग्यान से मनन नहीं है लेकिन जिसके पास प्रज्ञा है वो अपना प्रज्ञा के कारण मनन करके खतरा से बच जाते हैं इसलिए कल्पना करके ग्यान से मनन करके काम करने का खीमती समझने के लिए कोशिस करिए एक कारण समझना चाहिए कि सारे लोगों को ये ग्यान से मनन करके काम करने का शमता बहुत सारे लोगों के पास नहीं है बहुत कम लोगों के पास है ग्यान से मनन करके काम करने का शमता ऐसा है तो ग्यान से मनन करने का शमता जिसके पास है उन लोगों के साथ संगत करेंगे तो हम लोगों का भी ज्ञान से मानन्द करने का शक्ति बढ़ जाता है एसा ज्ञान से मानन्द करने वाले ज्ञानी लोग के साथ रहने से हम लोगों का प्राज्ञा किस प्रकार सुरक्सा हो जाता है आज्याकारी होने से और कोई मार्ग नहीं है जो देने वाले उपदेश को मानने से ही हम लोग सुरक्षित हो जाते हैं एसा है तो उपदेश देने पर लोग सुरक्षा होता है क्या नहीं होता है सुरक्षा होता है किस कारण से उपदेश को मानने से उपदेश देने से नहीं आज्याकारी होने से एसा है तो एक आदमी एक बच्चा आग्याकारी नहीं हुआ तो देने वाले उपदेश को नहीं मानेंगे तो वो पुरा आश्रम रहने वाले सारे लोगों के लिए खत्रा हो जाता है चाहे वो घर में घर हो या कोई भी ससाइटी हो कोई आश्रम मंदिर हो आग्याकारी नहीं हुआ तो अबवाद उपदेश को नहीं मानेंगे तो वो खत्रा सिर्फ उनके लिए नहीं है पुरे सबको हो जाता है जिसका मन उपदेश में पसंद है तो आग्याकारी होने में पसंद है तो वो मन बिलकुल ठंदा है वो एकदम सांत है मन उनका मन में हमेशा सही सांदेश चल जाता है सही मेसेज चल जाता है गलत मेसेज कभी नहीं जाता है उपदेश मानने वाले मन वैसा है हमेशा सांत हो जाता है सीधा रहता है कभी गलत क्योर नहीं ले जाता है लेकिन उपदेश को नहीं मानने वाले मन ठंदा नहीं है गरम है कठोर है भटाकते रहता है उसी ब्याक्ति को अगर ग्यान से मनन करके प्रग्णा से कुछ उपदेश देगाता भी वो मन में नहीं चल जाता है मन में बैठता नहीं ऐसा बात गलत रास्ता पर वो पकड़ लेता है लगता है मुझसे जलन करता है लगता है लगता है मुझसे नराज है लगता है कुछ कारण से से होता है इसी प्रकार गलत फैमी हमेशा लेते रहता है कोई उपदेश देगा तो इसके बाद वो हमेशा ग्रिना मन से रहता है, जब भी उपदेश देता है तो ग्रिना होता है, मन उसी उपदेश में लगता नहीं है, हमेशा गलत डंग से मनन करता है, लगता है मेरे बार में जान गया, लगता है मेरे बार में कोई चुगली किया, लगता है मुझसे जलन करत कोई न कोई गलत फहमी आकर कि वो विचार को उपधेश सुनने वाले थंड़ा मन को डुबा के गरम कर देता है मन तब मन क्या हो जाता है काठोर हो जाता है भटाकते रहता है हमेशा जब उपधेश मिला उसी दिन से समय से कान नहीं का पाता है चैन से नहीं रह पाता है ध्यान करने पर भी अच्छा से मन सांत नहीं होता है वो ही याद आ जाता है देखे कितना खातरा है तो उस समय वो खुशल पर रहता है या तो फिर आकुसाल में रहता है आकुसाल पर रहता है वो खुशाल पर नहीं जब तैक उसको tension रहेगा तब तब तक आखुशाल बाड़ते रहेता है इसलिए जिसके पास प्राज्ञ नहें एसे प्राज्ञ नवन लोग किस कितना भी प्रयास करके कितनों भी महनत करके कितनों भी मानन करके समझाने के लिए कोशिच करते송 कोशिच करते एसे करो एसे करो एसे होना अच्छा है एसे होना बहुत आच्छा है तुम बहुत आच्छा हो जाएगा तुम एसा एसा हो जाएगा अच्छा रहेगा सुन्दर होगा समको प्रसान हो जाएगा एसे करो एसे करो एसे बहुत बोलने पर भी उस उपदेश का भी मान में जाता न नहीं है लेकिन याद्रा की उपदेश से ही आववाद से ही हम लोग सुरक्षित हो जाता है आरक्षित हो जाते हैं ये कारण अगर समझ लेंगे तो कौनसा कारण उपदेश से ही आग्या से ही हम लोग सुरक्षित होते हैं और कोई राष्टा से नहीं आग्या नहीं मिलेगा तो उपदेश नहीं मिलेगा तो हम लोग सुरक्षित नहीं है ये विचार अगर मन में है आग्या तो थाता जिसके पास प्रज्ञा है जो उन्हें सो मनिजिकार कर उनके संगत में रहने से ही मेरा कल्यान हो जाता है। ये कारण भी अगर सोच के मनन करें समझ लेंगे तो वहां हमारा मन बहुत नम्रता हो जाता है। मुदिता हो जाता है। मुदिता मतलब सोफ्ट। मन सोफ्ट हो जाता है। खाठोर नहीं। दो कारण पहला कारण क्या है। उपदेश तता आग्या से ही हम लोग सुरक्षित हो जाते हैं। दुसरा कारण। जिसके पास प्राज्ञा है जो उन्हें से मनसिकार करते हैं ऐसे लोगों के साथ संगत करने से ही हमारा खल्यान हो जाता है ये दो कारण भूल गया ना तुरंद आप लोग अभी दूसरा दुनिया में हैं इसलिए याद नहीं वह ऐसा मनन करके हम लोग खल्यान मित्र था था उपदेश पर प्रसंद हो जाएगा तो हम लोग का मन सोफ्ट होता है सोफ्ट मतलए हिंदी में क्या है मुलायम होता है वो मन कुछल में आ गया है वो मन ठांडा हो जाता है ठांडा मन है वो मन में प्रबोध है प्रबोध मतलब इसम एक्टिव है वो मन किला हुआ पूल जै सबा सबाथ सुरज उ령ते समय फूल कैसे हस्त हस्त रहता है वाईसा मन रहता है कि सबात थोड़ा दीमेदीमा बारिश गिरखे शुरज उगने के बाद पाउदा कीस रहता ह्सत हस्त वहसा हो जाता है उनका मन क्योंकि वो मन कुसल में आ गया है वो मन ठंडा हो गया है हमेशा वो मन कुस नसीब में ही रह जाता है उसी मन पर अगर कोई उपदिस मिल गया तो विस्तार से विस्तार से बताते समय तुरंथ वो मन योनिसु मने सिकार करकी वो समझ लेता है उपदिस को वो फायदा है वो मान को कोई भी चीज समझ साकता है क्यूं? क्यूंकि वो मन हर पल कुशल पर रहता है अकुशल पर नहीं उसी को कहा जाता है योनिसो मन सिकार उसी को कहा जाता है ग्यान से मानन करना तो योनिस मानसिकार करने वाले लोग हर पल कुस नसीब से ही रहते हैं ये काम सारे लोगों को कर पाएगा नहीं कर पाता है आववाद उपदेश आग्या से हम लोग को मिलने वाले कल्यान तता लाब तता सुरक्षा के बारे में अच्छी तरह समझने के लिए कोसिस कीजी आग्या तता उपदेश से हमारा कल्यान हो जाता है सुरक्षित हो जाते हम लोग हर पल हम लोगो लाब ही लाब मिलते रहता है उसी फाइदा के बारे में समझने के लिए कोशिस कीजिए समझ कर उसी आववाद को बिना त्याग कर प्रयास करने में पसंद होना चाहिए प्रयास करने के लिए पसंद होना चाहिए ततागत भगवान बुद्ध ततागत भगवान बुद्ध के सामे में जो कोई ब्यक्तित अतागत बागवान बुद्ध के संगत में रह गया तब भी, जीवन बिकार हुए लोग था, देवदात्त, को कालिक है, और कोने, नहीं, सुना कात्त, एसे लोग बागवान बुद्ध की चीवर में ठच होते होते रह गए, काभी पैर भी दबाए, बागवान बुद्ध की पात्र भी लिये हैं, एसे संगत में रह के भी, उलुक ना रखने गये मारने के बाद, तो एसा है तो प्रज्ञावान लोगों के साथ रह जाए गा तब भी, प्रज्ञावान लोगों का उपकार हमारे साथ कनेक्शन नहीं होता है, क्यों कनेक्शन नहीं होता है, क्यों हमारे साथ प्रज्ञावान लोगों का आववाद नहीं मिलता है, क्योंकि हम लोग उन लोगों का उपदेश से मिलता नहीं है इनकार करते हैं मानता नहीं है तो याद रख एक बात ये ऐसा है तो अववाद से ही अववाद हिंद्य है न उपदेश से ही आज्या से ही हमारे जीवन सुरक्षित हो जाते है ये समझ जाएंगे तो हम लोगों को हमारा मन उपदेश में जुका सकता है हमारे जीवन सुरक्षित होता है किस चीज से आववाद उपदेश से ही हमारे जीवन सुरक्षित हो जाता है अनुसासन से और कोई चीज से नहीं अनुसासन को अगर हटा दिया तो वो कोई भी चीज हटाने के लिए तेयार सब कुछ त्याग कर देगा अगर जो व्याक्ति मानन करेगा तो हमारे जीवन सुरक्षित हो जाते ओर कोई चीज सूत्र पढ़ने से आट नाट सूत्र पढ़ने से आशिराद धागा पहनने से अलग अलग चीज पकटक रहे जाएगा तो तथा एसे कोशिश करेगा तो वह हमेशा सोचता है मतला हम मेरे बाद समझ गया है वह समझता नहीं मेरा जीवन सुरक्षित होता है उपदे से अनुसासन से वह विना समाझ के वह सोचता है मेरा जीवन सुरक्षित होता है आटनाट ये से, आशिवरत पानी से, ये चीज़ से, वो चीज़ से मेरा जीवन सुरक्षित होता है, वो येसा गलत फहमी आ गया तो, उनको अगर कोई आ करके उपदेश देंगे तो, अनुसासन करेंगे तो, आ गया देंगे तो, वो आ गया दुस्मन जेशा समझता है इसके पास उसी दीन से एक ठोड़ा सा दाग लग जाता है मुझसे जलन करता होगा फिर बाद में सोचता है नहीं मेरा मन में गलत विचार रहा गया है लेकिन आ गया ना एक बार फिर आते ही रहेगा हो इसके पास वह बढ़ता जाएगा दीरे-दी लिए साचमूशी मुझसे जलन करता है हम रहेंगे नि इसके साथ जब हम देखता हों यह जलन करता है मैं दिरते बडते बडते आंट में चुह बिली वह गुरुतहो उसको उसको ठीक देने लेकिन उसका मन्य जोबन जाता हैं कि इसके वाद वो हर एक चीद्स उडर निकलेते यार बागवान बुद्ध को चोड़ देते हैं आरे ग्यान को चोड़ देते आरे सत्य को त्यार करते हैं साओ दुप में फास जाते हैं उसी प्रकार अगर मनन करेगा तो कितना भी प्रग्जावन लोग बगल्म आरहांत बनते लोग रह गया तब भी उन से कोई शरण नहीं पा सकता है मदद नहीं मिलता है इसलिए अगर हम लोग मनन करेंगे तो हम लोग सुरक्षित होता है अवबाद से उपदे से अनुसासन से ही हम लोग सुरक्षित हो जाते हैं आग्या से हम लोग सुरक्षा हो जाते हैं उसी प्रकार समझ लेंगे तो अतिशे प्रग्णावान ब्यक्ती है वो क्यों कि कैसे वातिशे प्रज्ञावन बन जाते हैं क्योंकि उनसे भी ज्यादा प्रज्ञावन ब्याक्ति से हर पल उनको अनुसासन मिलते रहता है मार्ग मिलते रहता है इसलिए वातिशे प्रज्ञावन बन जाते हैं इसा है तो प्रज्ञावन लोगों का ग्यान की शरन को पाना चाहेंगे तो क्या चाहिए प्रज्ञा चाहिए प्रज्ञा नहीं है तो प्रज्ञा नहीं पासकता है तो ये अनुसासन को मानने वाले लोग केसा होगा अनुसासन मानने वाले लोग को सोतापन नहीं सद्धानुसारी नहीं बलकि सिर्फ सूत्र का ज्यान रहने वाले पाप ही आदमी अगर सूतर पदेश देगा तो बगवान बुद्ध की वान यह उसी पर का बता देंगे तो वह बहुत काफी है सुधर ने के लिए जो नहीं सुधरता है अनुसासन को मानता है उनको ततागत भगवान बुद्ध भी आकर बता देंगे तो सोचेगा आभी तो एक-दो माईन अबागवानवूद आस्रे में रहेंगे ही बाद में हम जरा उनसे समाज लेंगे अभी हमको ट्यूसन जाना है इसकूल जाना है इसलिए हम आप लोग को बार बार उपदेस मिलता है ना अनुसासन मिलता है ना ये मत करिए ये करिए ये बात मुझसे विना पूछ के मत करिए ये कर दिया तो मुझसे बता ही कोई गलती किया तो मुझे आके बता ही ऐसा अनुसासन मिलता है ना बार बार वो सारे अनुसासन हमारा सुरक्षा के लिए हमारा कल्यान के लिए मिलता है उसी प्रकार समझ जाएंगे तो वो सुरक्षित हो जाता है इसीलिए वो कारण अच्छी तरह समझ लीजिए नहीं है तो मूर्क लोग सोचता है केसे जो मूर्ख है, असली मूर्ख है तो तोड़ा सा गलत बता, खोई गलत देख लिया बताया, तुम ये गलत करता है सिर्फ आज हुआ है, फिर कभी नहीं हुआ बचने के लिए कोशिश करता है इसके बाद उसको डाट दिया तो फिर सोचता है अनुसासन मानता नहीं है उसके पास योनुस मानसिकार नहीं है योनुस मानसिकार है, तो सोची निनान में अच्छा ही हो गया, एक गलती हो गया उस गलती देखने के बाद फुरा डाट मिला, वो अनुसासन मिला पुरा मार भी दिया, हाँ जोड के मानते हैं जो कुछ गलती किया, किया हो आच्छा है को अभी बोलता नहीं है हम से मिल पहली बार हो वो भी नहीं बोलता है जी मुझसे गलती हो गया, जी जी ऐसे करके जो दन्ड़ देता है सारदन सुईकार करता है वो प्राज्णावान है, वो योन से मनिसिकार करते हैं इसलिए आप लोगों को आशिर्वात करते हैं अपना जीवन को उन्नती की और ले जाके सुरक्षा करने वाले सुन्दर अनुसासन करने वाले कल्यान मित्र को इज्यत सत्कार सम्मान करके मिलने वाले अनुसासन को परिपूर्र प्रकार से सुरक्षा करके सारे लोगों को कुस नसीब से जीने का भागी मिल जाए